आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक स्टेंडेड यूई एंडुए 10 बेस रोम के बारी में जिसको आज हमने अपने Poco X2 के अंदर इंस्टॉल कर रखा है मैं बताऊंगा आपको इसके अंदर क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं और कैसे आप इसको अपने Poco X2 के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरू करेज़ेगा अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसे कि आप देख पारे हैं यहें Poco X2 फोन और इसके अंदर आज हम जिस रों को रन कर रहे हैं उसका नाम है एक्सेंडेड यू जो की Android 10 के ओपर बेस्ट है अगर आप स्टेटेस पार के आइकन को देख पा रहे होंगे तो आपको उपर जो है वोल्टी का आइकन देखने को मिलता है इसमें पॉफेक्टली काम कर रहा है उसमें सजेस्ट कोई भी इशू नहीं है तो यह की जिए की कस्टुमर के पर हमने एक नंबर डाल करका है और ह इसमें पॉफेक्टली काम करता हूँ आपको नजर आ रहा है अगर आप इस टाइम के देख पा रहे हैं कि आपको हमारे फोन पे एक अलग सा वीजिट देखने को भी मिल रहा है तो हम यह जो है के वीजिट करने हैं अगर हम कैमरे की बात करें तो कैमरा आपको इसके अंदर डिफॉल्ट मिलता है जिसके अंदर आपको कोई भी एक्ट्रा फीचर्स देखने को नहीं मिलते हैं बट जीकेम 7.3 जो है इस रूम पर पर पॉफेक्टली काम कर रहा है उसके उपर एकॉलिडी में वीडियो बना रहा है जीकेम 7.3 का लिंक आपको डिश्टियों मिल जाए अब जलते हैं अब जलते हैं इसके सेटिंग पैल पर और कुछ और चीज़े को भी चेक आपको कुछ इस तरीक यहां पर देखने को मिलता है जिसके अंदर थर्ड नंबर पर इनके अपने फीचर्स हैं जिसके नाम है कंफिगरिशन सेंडर जैसी आप इसके पर जाएंगे चोटे मोटे चेंज़े करते हैं ज्यादा फीचर्स अभी आपको देखने को नहीं मिलते हैं तो इस ताइम पर इनिशल स्टेजिस पर में भी आगे चलके आपको कुछ और एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं जैसे स्टेटेस बार में जाएं तो आप आइकन को रिमूब कर से यह आई त्यून में जाएं तो आपको आपको अप्सिं ब्राइटेस लाइटर हो गया पका योग तया ब्राइटनेस पी आपको इंदर यह कुछ चीज़ा देख पाती है और ज्यादा कुछ और और उस पर दिखने को नहीं मोता है नोटिविकेशन में चोटे मोटे चैंज करते हैं जैसे Ambient Line को आप यहां पे नेबल कर सकते हैं है Smart Replies Time Out, News Timer, Noise Notification, Screen On या बैटरी चारजिंग लाइट को आप यहां पर मैनेज कर से हैं आप किस तरीके के लाइट से इनको आप मैनेज कर लेगे Navigation and Buttons और आप navigation Bars को यूज़ करते हैं जैन आपको कुछ आप्शन मिल जाते हैं यहां पर यूज चैनल, support, chat, donations यह यह चीज़े आप यहां पर चेक आप यहां पर चारपाते हैं Apps and Notification का पैनल आपको वही Android 10 का ही देखने को मिल जाता है बैटरी का पैनल आप देख पा रहे होंगे आपको बैटरी परसंटेज को उप्शन मिल जाता है जिसको आप यहां से Disable या Enable कर सेते हैं एडिप्टिव बैटरी एंड बैटरी शेवित की कुछ आप्शन साप यहां पर देख पाते हैं डिस्प्ले में आपको Style & Wallpapers मिल जाते हैं जिसके अंदर आप इनके Styles को चेंज कर सेते हैं आप इनके Clock को चेंज कर सेते हैं और Wallpapers को अपने फोन में मैंनेज कर सेते हैं Dark Theme को Enable कर सेते हैं साथ यह साथ Font Size, Display Size, Screen Saver यह कुछ उप्शन मिल जाते हैं दिस्प्ले में आप चींज करेंगे और लास्ट में आप जाएंगे तो डिवाइस स्पेसिफिक सेटिंग में आप इसके रिप्रेश रिप्रेश रहें 60Hz या 120Hz पर रख सते हैं प्ल स्काइल नॉट्स जो फ्रन्ट केमरा के चाइल होता है उसको भी आप इसको सिंगल लेंज या या वियसे आप रख सकते हैं या फिर दिव्ट भी आप से इसको रख सकते हैं तो यह सब चीजे आपको डिस्पले में देखने को लती है तो यह देखिए फोन जो फिंगर प्रिंट टेस्ट में आपको मिल जाता है और साफ इसाथ आपको डिजिटल वेल बीइंग इसके देखने को मिल जाता है जिसमें आपने डेली एक्टिविटीज किया आपका स्क्रीन टाइम रहा है कितने नोटिफिकेशन आपने रिसीब कियें कितनी बार फोन को लॉक और लॉक किला है ये कुछ ऑप्शनस आपए आप जाके चेकड़ करें उसी तरी के सिस्टम में जाते हैं तो सिस्टम में आपको जस्टर मिल जाते हैं इसे जिसे जंप्टो कैमब्स नाविगेशन आप स्ट्वाइब करके अपने फोन के अंदर स्कीन शॉर्ट को भी आपे चैप्चर कर रहा है तिये फीचर भी इसमें काम करता हुआ है एडवांस में जाएं तो आपको रिस्ट उप्शन से उप्शन से कुछ उप्शन से आप देहने को होगा है ज्यादा इस ने पर कोई फीचर से आपको इसमें देहने को ने बिलते हैं बात करें अगर बात करें पबजी की आप गौन से मोड पे खेल पाते हैं तो मैं आपको इसमें ग्राफिक्स की सेटिंग्स दिखाता हूं सिर्फ आप एच्टी मोड तक जासे थे उसमें फ्रेम हें उसमें बात करेंगे कि आपको अर्ड कीगोर करेंगे कि अग्light कमें प्थे फोन के लिवरी फीचशन के डियो यहां से आप सको इनस्टाल कर सेकते हैं के बाद आपको दूरी def १ ऐक तो चाहिए अपको इसको प्रेश करने कि चाहिए लिए कि अ और सेकेंड चाहिए आपको एक्टेंड डिवाइए जो की 1.10 GB के आसपास की इन दोनों फाइलों को आपने सेव करेंगे और उसके बाद आपने फोन को कस्टम रिकवरी बूट करेंगे तो हमको यह ओप्शन रिस्टार्ट में मिल जाता है एडवांस में तो हम इसको रिकवर कर देना पॉन का बैकप जरूर डिलिजर क्या पर डाटा सारा डिलिक्ट होने को जैसे यह पार्टिशन वाइप हो जोता है इंस्टॉल पर जाए रेद्मी 880 की फाइल है उसको फ्लैश कर लीजे कि नेर बाउट वन मिनिट के थी है फ्लैश होने को तो हम थोड़ा से वेट कि रों को स्टेट करेंगे और इसको भी फ्लैश करेंगे यह भी निर वॉट वन मिनिट लेता है तो इसको भी फ्लैश होने देते हैं उसके बाद वापको नेक्स स्टेप क्या फॉलो करना है ताकि आपका जो फॉन पर पॉपक्त कर सके तो यह दिए फाइनली रोम भी इंस इस रोम सब्सक्राइब करेंगे तो यह दिखें गूगल की बूट स्कीन आ चुकी है यह दैक मेंज आपके पोको एस्टू में फ्लैश हो गया इसके बास सेट अप पर जाएगा आप साभी चीजों को सेट अप करेंगे इस रोम के सभी फीचर सा अपने फोन देंदर इंज